नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों वीडियो में हम बात करेंगे Lanka Premier League के मैच नंबर आठ के बारे में। Colombo Strikers और Dambulla Aura के बीच में कल दोपहर तीन बजे मैच खेला जाएगा। दोस्तों बाबर आजम से भी जरूरी अगर कोई प्लेयर है कैप्टनसी के लिए तो वो कौन है, किन खिलाड़ियों को आपको टीम में पिक करना है, स्मॉल लीग के लिए, ग्रैंड लीग के लिए कौन जरूरी है, सब कुछ वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों मेरे चार घंटे की मेहनत मैं आप लोगों के सामने 20 मिनट के अंदर लाया हूं। अगर आप लोगों के पास में ये 20 मिनट नहीं है तो मेरे चार घंटे की मेहनत बेकार समझो। तो इसलिए टाइम निकालना, पूरा वीडियो देख लेना अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो इस मैच के अंदर तो। और सबसे पहले जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में बेल आइकन पर प्रेस कर देना और अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर कर देना। और दोस्तों जो मेरा फाइनल अपडेट है वो मैं आपको Telegram पे लगातार प्रोवाइड करता हूं, जिसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो अगर आप लोगों ने Telegram पे ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, जो पहला लिंक है उस पर क्लिक करो और सीधे Telegram पे आ जाओ। किसी को भी दोस्तों, किसी को भी एक रुपये देने की जरूरत नहीं है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों वेन्यू के बारे में। इस मैदान पर दोस्तों ये होगा तीसरा मैच, पल्लेकेले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में ये मैच होने वाला है। टोटल मैचेस हो चुके हैं सत्रह, अठारहवां मैच अभी चल रहा है। टोटल ग्यारह बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। और अगर हम यहाँ पे बात करें दोस्तों, सात बार सेकंड बैटिंग करने वाली टीम मैच को विन कर चुकी है। एवरेज स्कोर लगभग आपको 160 के आसपास देखने मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों आज का जो विकेट मैंने देखा है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा ड्राई सरफेस था। पहले मैच में रोल किया हुआ विकेट था, थोड़ा सा हार्ड था, बल्लेबाजों ने स्कोर कर लिया। लेकिन अभी जो सेकंड मैच चल रहा है, रात में जो मैच चल रहा है ना, वहां पर बैटिंग करना इतना मुश्किल है कि सत्तर रन पे छह विकेट गिर चुके हैं। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये विकेट कैसा है। यहाँ आपको टर्न देखने मिलेगा, स्पिनर्स आपके लिए जरूरी हैं और गेंदबाज आपके लिए ज्यादा बेहतर चॉइस होंगे कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। क्योंकि दोस्तों अभी मैच जो चल रहा है उस करंट मैच की मैं बात करूं तो चार विकेट ऑलरेडी दुनित वेलागेले निकाल चुके हैं। अब यहाँ इस मैदान पर खेले गए अगर मैचेस की बात करें तो लास्ट मैच में एक सौ छप्पन का स्कोर बना, बीएलके ने चेस कर लिया था और यहाँ पे फास्ट बॉलर्स को पांच और स्पिनर्स को तीन विकेट मिले थे। लेकिन अगर हम दोस्तों मैं सीधा आपको लाइव अपनी पिच के बारे में बताऊं तो बस यही है कि स्पिनर्स बढ़िया चॉइस रहेंगे अगर सेम विकेट पर मैच होता है तो। और दूसरी चीज ये है कि दोस्तों आपको गेंदबाजों पर ही ज्यादा फोकस करना है। यहाँ पे नंबर पांच के प्लेयर ने स्कोर किया, यहाँ पे दिनेश चंडीमल ओपन करने आए थे, लहरू उडारा नंबर तीन यहाँ पे थे, यहाँ पे निरोशन डिकवेला ओपन, एशन मंडारा नंबर छह, थानुका डाबरे ओपन, यहाँ पे नंबर पांच और यहाँ पे ओपन है। तो दोस्तों मैक्सिमम जो स्कोर है वो आपको ओपनर से मिलने के चांसेस ज्यादा है। इसका रीजन भी क्या है कि दोस्तों स्टार्टिंग की जो विकेट होगा वो थोड़ा रोल किया होगा, दो या चार ओवर के बाद में जब विकेट थोड़ा सा उखड़ने लगेगा तब बल्लेबाजी करना मुश्किल होगी। ऐसे में टॉप ऑर्डर के जो अच्छे बल्लेबाज है उसको तो पिक कर लेना, बाकी उसके बाद में जो स्पिन को ज्यादा बेहतर खेलता हो आप उसको टीम में पिक करके चल सकते हैं।
आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं दोस्तों दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन के बारे में। उम्मीद कर रहा हूं कि दोस्तों आपको चीजें समझ में आ रही होंगी, नहीं आ रही तो एक बार फिर से देखो, सब कुछ क्लियर होगा। अब प्लेइंग इलेवन देखना, बाबर आजम, डिकवेला, पथुम निशांका, नुवांदु फर्नांडो। यहाँ पे अगर बात करें तो मेंडिस, फर्नांडो, इसके बाद सदीरा समरविक्रमा, कुशल परेरा और धनंजय डिसिल्वा आपको मिलते हैं। अब पावर प्ले और डेथ ओवर में कौन आता है, तो पावर प्ले में आपको मिलते हैं नसीम शाह, चमिका करुणारत्ने और मतीशा पतिराना। और डेथ ओवर में भी आपको दोस्तों करुणारत्ने, पतिराना और नसीम शाह गेंदबाजी करते हुए मिल जाएंगे। यहां से बिनुरा फर्नांडो, शाहनवाज धानी, हेडन केर और धनंजय डिसिल्वा। और डेथ ओवर में आपको हेडन खेर, बिनुरा फर्नांडो, शाहनवाज धानी और नूर अहमद देखने मिल जाते हैं। अब दोस्तों अगर हम सबसे पहले बात करें Colombo Strikers की, तो Colombo Strikers का वेन्यू रिकॉर्ड देखो। डिकवेला ने इस मैदान पे चार पारी में किया है साठ रन का स्कोर। अब कमाल बात क्या है जरा देखना, अट्ठावन तो एक ही मैच में कर दिया था, मतलब चार मैचेस में साठ रन किए हैं जिसमें से अट्ठावन एक ही मैच के अंदर कर दिया था, तो बचे हुए तीन पारियों के अंदर रन किए इन्होंने दो। और इनके बारे में आपसे क्या कहता हूं मैं, आप कमेंट करके बताना कि क्या कहता हूं मैं कि ऐसे प्लेयर के बारे में क्या करना चाहिए। पथुम निशांका तीन में चौरासी रन है और यहाँ पे चमिका करुणारत्ने दो में अट्ठावन का स्कोर है। करुणारत्ने ने दो विकेट भी निकाले हैं और जेफरी के खाते में भी एक एक पारी में दो विकेट आपको देखने मिल जाते हैं। अब पहला नाम है बाबर आजम। लास्ट मैच में बाबर आजम ने किंग बाबर आजम वाला परफॉर्मेंस किया था। पचपन या छप्पन गेंदों में उन्होंने उनसठ रन किए थे, मतलब बहुत ताबड़तोड़ बल्लेबाजी थी। और वैसे अगर आप इनका रिकॉर्ड देखोगे तो पहले बैटिंग करते हुए छह पचास और एक शतक है, और जिस तरीके से पिछला मैच खेले थे अगर उतना ही स्लो खेलेंगे तो दोस्तों हर मैच में पचास बना सकते हैं। इनका स्ट्राइक रेट अगर आप बात करें तो वैसे 133 का है और टी ट्वेंटी क्रिकेट में 115 का इनका हाईएस्ट स्कोर है। वैसे बल्लेबाज बढ़िया है, टीम में रहेंगे और कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों की चॉइस है। नंबर दो नंबर दो पे कौन है? निरोशन डिकवेला। डिकवेला का अगर आप रिकॉर्ड देखोगे तो 19 का एवरेज आपको मिलता है, जिसमें ऑलरेडी एक 50 कर चुके हैं। दो पारी में 31 का एवरेज है और 19 पारी में तीन बार 50 से ऊपर का स्कोर है। मतलब अगर हम बात करें तो ऑलमोस्ट हर छठवीं पारी में एक 50 बना देते हैं। और जो एक 50 इन्होंने किया है बासठ रनों का स्कोर, वो इसी टीम के सामने पहले किया था। इनको दिक्कत किससे है? लेफ्ट आर्म मीडियम से। अब यहां पर आपको एक नहीं दो दो लेफ्ट आर्म मिलते हैं, इसीलिए दोस्तों मैं डिकवेला को छोड़ने वाला हूं, क्योंकि आपको एक हेडन केयर मिलेगा, एक मिलेगा बिनुरा फर्नांडो। अब ऐसा नहीं कि मैंने वीकनेस देख के सीधे छोड़ दिया, क्योंकि इस टूर्नामेंट के अंदर ऑलरेडी ये दो बार लेफ्ट आर्म मीडियम से आउट भी हो चुके हैं, तो कहीं ना कहीं ये परेशानी बड़ी है। और ऑर्थोडॉक्स के सामने चौदह का एवरेज है, लेग ब्रेक के सामने सात का एवरेज है। हाल फिलहाल में इनके पास में लेग ब्रेक और ऑर्थोडॉक्स नहीं है।
फिर आते हैं दोस्तों नंबर तीन, पथुम निसांका। पथुम निसांका ने पंद्रह का स्कोर किया था, पंद्रह पारी में इनका बीस का एवरेज है और इस टीम के सामने छब्बीस का एवरेज है। एक बार पचास से ऊपर का स्कोर इन्होंने किया है, जो कि पहले बैटिंग करते हुए है। ऑर्थोडॉक्स और लेग ब्रेक इनको भी परेशान करता है। मैं भी पॉसिबल है कि अगले मैच के अंदर सामने जो टीम है वो एक ऑर्थोडॉक्स या फिर लेग ब्रेक को ऐड कर सकती है। अभी के लिए आप यहां पर ये मान लीजिएगा कि निरोशन डिकवेला या फिर पथुम निशांका, इन दोनों में से आप किसी एक को पिक कर लेना, दोनों लगभग इक्वल रहेंगे आपके लिए। डिकवेला और निशांका दोनों लगभग इक्वल रहेंगे, तो ये मान के चल सकते हैं आप। नंबर चार दोस्तों नुवांदु फर्नांडो, इन्होंने यहाँ अट्ठाईस किया, यहाँ सत्रह का स्कोर किया, लेकिन इनके साथ में समस्या ये है कि स्पिन को तो ये बिल्कुल भी नहीं खेल पाते। जब ये स्पिनर कोई गेंदबाज इनके सामने गेंदबाजी करने आता है तो ऐसा लगता है कि इस बॉल पर ये आउट हो जाएंगे, क्योंकि दोस्तों शॉट बिल्कुल ही अलग चलता है, इनका बैट कहीं जा रहा होता है, बॉल कहीं जा रही होती है, इसलिए इस विकेट के हिसाब से ये फिट नहीं है। अगर सामने वाली टीम कुछ क्वालिटी स्पिनर लेके खेल रही है तो बाकायदा इनका विकेट चले जाएगा। बाकी अगर सेम फास्ट बॉलर्स वाले स्क्वाड के साथ में टीम दोबारा से आती है तो हो सकता है कि स्कोर करें, और दो पचास इनके खाते में है और फास्ट बॉलर को अच्छा खेलते हैं, बस इतना ध्यान रखिएगा, पहले बैटिंग करते हुए दो पचास है। अगर जो सामने ओपोनेंट टीम है दाम्बुला, वो स्पिनर को नहीं खिलाए कोई एक्स्ट्रा, तो आप इसको टीम में पिक कर सकते हो। फिर डिकवेला और निशांका दोनों को छोड़ के आप इसको रख सकते हो। इसके बाद नंबर पांच धनंजय लक्षण, ग्यारह का स्कोर किया था। बंदा बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर लेता है, बैटिंग तो उतनी अच्छी नहीं है, गेंदबाजी थोड़ी ठीक है। तेरह पारी में उन्नीस विकेट है, जिसमें पहले गेंदबाजी करते हुए पंद्रह विकेट है। अब चूंकि पिछले मैच में गेंदबाजी कराई नहीं, तो हम ये नहीं कह सकते कि दोस्तों कि दोबारा से इस मैच के अंदर इनसे गेंदबाजी कराई जाएगी या नहीं कराई जाएगी। तो हाल फिलहाल की स्थिति में थोड़ा सा इनको छोड़ के चलेंगे स्मॉल लीग के अंदर। बस आप इतना करना कि जीएल के अंदर ट्राई कर लेना, बाई चांस अगर गेंदबाजी करा लें तो गेंदबाजी इनकी थोड़ी सी ठीक लगी है मुझे। नौ में पंद्रह विकेट है पहले गेंदबाजी करते हुए। Left arm medium Binura Fernando, Hayden Kerr और right arm medium Shahnawaz Dahani आपको मिलते हैं, जो कि इन्हें परेशान करेंगे। बैटिंग अच्छी नहीं है, गेंदबाजी के भरोसे रखेंगे, रिस्क लेके जीएल के अंदर। इसके बाद दोस्तों नवाज, मोहम्मद नवाज कभी भी आपको जीएल का परफॉर्मेंस करके पकड़ा सकते हैं, मतलब आपको जीएल विन करा सकते हैं। तो इस खिलाड़ी पर लगातार कैप्टनसी का दाव खेलना है हमें जीएल के अंदर। रही बात इनकी कमजोरी की, तो लेग ब्रेक को ये नहीं खेल पाते हैं और लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलिंग के सामने दिक्कत आती है। हेडन केयर आपको मिलेंगे, बिनुरा फर्नांडो भी है और गेंदबाजी इनकी तेईस में सत्रह विकेट है। अब ये जीएल कैसे विन करा सकते हैं, वो इनकी बल्लेबाजी की दम है। कैसे, अगर आपको दोस्तों तीस रन बना दिए और दो विकेट निकाल दिए तो इस ग्राउंड के हिसाब से तीस रन बहुत अच्छा ऑप्शन हो जाएगा और साथ में दो विकेट और ज्यादा बढ़िया हो जाएगा। इसलिए आप इनको जीएल में कैप्टन बनाते रहिएगा जब तक ये अच्छा ना कर दें, और आपको पूरे सीजन में बनाओ, ना करें अच्छा कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये खिलाड़ी है कैप्टनसी के लायक जीएल की। इसके बाद दोस्तों चमिका करुणारत्ने हैं।
इन्होंने तेईस प्लस एक और नौ प्लस जीरो किया है। बैटिंग इस टीम की टॉप ऑर्डर एवरेज है, तो बैटिंग तो आ सकती है, खासतौर से कब, जब पहले बैटिंग कर रहे हैं। पहली चीज तो ये क्लियर है। दूसरी चीज ये है कि डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हैं। अब डेथ ओवर में गेंदबाजी मतलब क्या हो जाता है दोस्तों, विकेट के चांस इंक्रीज हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। तो ऐसे में इस खिलाड़ी को रखना मजबूरी हो जाता है, क्योंकि अंतिम के जो दो ओवर हैं, जैसे अठारहवां, बीसवां, सत्रहवां, उन्नीसवां, वो इनसे कराया जाता है, तो वहां इस वजह से इनको विकेट मिलता है, तो इसको हम इसलिए पिक करके चलते हैं। और इसके बाद रमेश मेंडिस छोड़ दीजिए, मतीशा पतिराना रख लीजिएगा, 20 पारी में 28 विकेट हैं, दोनों पारियों के अंदर अच्छी गेंदबाजी है, इसको टीम में पिक करके चलेंगे। और इसके बाद दोस्तों 10वें नंबर पे है जेफरी। जेफरी और नसीम शाह, इन दोनों में से किसी एक को पिक कर लेना। वैसे तो दोस्तों नसीम शाह के साथ में काफी सारे लोग जाएंगे और जेफरी के साथ में कम लोग जाने वाले हैं, तो जो मेरा रिस्क है वो जेफरी है। आप लोग सेफ जाना चाहते हो नसीम रख लेना, 19 में 21 विकेट है, यहाँ 12 में 18 विकेट है। अब आप लोग तय कर लेना कि आपको क्या करना है। मैं विकेट के हिसाब से चल रहा हूं तो मैं जेफरी को रखूंगा। अब आते हैं दोस्तों हम यहां से दूसरी टीम की तरफ। यहां तक की चीजें क्लियर है दोस्तों, मेहनत मशक्कत पूरी लगती है, आप लोग जो वो टुनुक नहीं कर पाते हो, एक टुनुक करना है बस, आपको लाइक के बटन पे चमक जाएगा और हमें अच्छा लगेगा। अब यहाँ पे देखिएगा, मेंडिस ने चार पारी में किया है 122 31, अविष्का फर्नांडो सैंतीस का एवरेज है, 150 है, सदीरा पाँच में 146 है, कुशल परेरा एक में चार है, धनंजय डिसिल्वा चार में नब्बे, एलेक्स रोस एक में 21 और रविंदु फर्नांडो एक में 19। इतने खा भी लिए थे इन्होंने एक ओवर में, जितने बनाए ना इतने खाए भी थे। हेडन केयर एक में एक, बिनुरा फर्नांडो एक में जीरो, सॉरी दो में चार है, रविंदु फर्नांडो एक में जीरो है, नूर अहमद तीन में जीरो है, शाहनवाज धानी एक में जीरो और धनंजय डिसिल्वा दो में दो विकेट है। पहला नाम है कुशल मेंडिस का। बैटिंग एवरेज इस टीम के सामने मतलब कोलंबो के सामने बढ़िया है और वैसे भी दोस्तों 26 का एवरेज है। इस खिलाड़ी को हम विकेट कीपिंग प्लस 20 रन के लिए टीम में रख के चलेंगे। हालांकि यहाँ दो मैचेस गंदे जा चुके हैं, लेकिन अब टीम में रखना बनता है तो रखेंगे, बढ़िया प्लेयर है। राइट आर्म मीडियम के सामने एवरेज 16 है, ऑफ ब्रेक के सामने 11 का एवरेज है। रमेश मेंडिस ऑफ ब्रेक है और पथिराना और करुणा रत्ने ये राइट आर्म मीडियम है। पथिराना विकेट टेकर गेंदबाज है जरूर, लेकिन ये पावर प्ले में गेंदबाजी नहीं करता। दूसरा है दोस्तों करुणा रत्ने, ये विकेट टेकर नहीं है, सिर्फ इनको डेथ ओवर में विकेट मिलते हैं, तो ये इसलिए हमारी टीम में रह जाएंगे क्योंकि यहाँ पर इनको आउट करने वाला दोनों गेंदबाज अवेलेबल नहीं है। फिर है अविष्का फर्नांडो, दोस्तों ये खिलाड़ी स्कोर करके देगा आपको 80% मैचेस में, 20% खराब जाएंगे, 80% इनके अच्छे जाएंगे। तो इसीलिए इस खिलाड़ी को आप आंख बंद करके एज अ प्लेयर रख सकते हो, वाइस कैप्टनसी के लिए ठीक चॉइस है, पर अभी के लिए दोस्तों आप इनको एज अ प्लेयर रख लेना। दोनों पारियों में तीन तीन पचास और एक शतक है। ऑर्थोडॉक्स के सामने 11 का एवरेज। अब सामने वाली टीम में नवाज, एम डी नवाज, मोहम्मद नवाज मिलते हैं जो कि पावर प्ले के अंदर गेंदबाजी भी करेंगे, तो उनके लिए दोस्तों ये एक अच्छा शिकार हो सकता है। फिर है दोस्तों सदीरा समर विक्रमा, सैंतीस का एवरेज, बयालीस का एवरेज है, लेकिन बैटिंग परफॉर्मेंस वैसा आया नहीं है। तीन मैचेस निकल चुके हैं, अब एक पारी तो बढ़िया आएगी ये तो मान के चलिएगा, लेकिन स्मॉल लीग में तो रिस्क नहीं ले पाऊंगा, लेकिन जीएल में ट्राई कर लेना इस, क्योंकि दोस्तों टॉप थ्री में खेल रहे हैं, अभी के लिए ट्राई कर लेना जीएल के अंदर, क्योंकि हाल फिलहाल में कोई वीकनेस नहीं है। अब इसका भी एक रीजन है, बता देता हूं क्या। नॉर्मली पिछले साल तक जो इनका बैटिंग डाउन था वो था पांचवें और छठवें नंबर पे, वहां मैक्सिमम मैचेस में नॉट आउट रहे, इस वजह से इनकी आपको वीकनेस नहीं मिल रही, इस वजह से आपको यहाँ पे इनका एवरेज अच्छा मिल रहा है, और यही रीजन है कि इनके खाते में पचास कम देखने मिल रहे हैं आपको। तो आप सिर्फ जीएल में ट्राई करना, स्मॉल लीग में अभी के लिए छोड़ दूंगा मैं। फिर है दोस्तों नंबर चार कुशल परेरा, चार का स्कोर था, उससे पहले चौंतीस चालीस है, अठारह पारी पच्चीस का एवरेज है। लेफ्ट आर्म मीडियम परेशान करता है, राइट आर्म ऑफ ब्रेक परेशान करता है और लेग ब्रेक परेशान करता है। सामने वाली टीम के पास में कौन है, एक तो जेफरी मिल जाते हैं जो कि लेग ब्रेक गेंदबाजी करते हैं, और राइट आर्म ऑफ ब्रेक उनके पास में है नहीं। रमेश मेंडिस है राइट आर्म ऑफ ब्रेक, तो हालांकि रमेश मेंडिस गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं, तो अभी तो जेफरी है जो कि इन्हें परेशान कर सकते हैं। फिर इसके बाद दोस्तों नंबर पाँच है धनंजय डिसिल्वा, इन्होंने स्कोर किया है, कैप्टनसी के लिए बढ़िया दावेदारी है, चार ओवर पूरे डाल रहा है बंदा, साथ में बैटिंग से स्कोर दे रहा है, तो बाबर आजम से भी बढ़िया चॉइस कहूंगा अभी तो मैं कैप्टनसी के लिए। ऑर्थोडॉक्स इन्हें परेशान करता है, राइट आर्म मीडियम परेशान करता है, तो अभी के लिए राइट आर्म मीडियम जो है वो इन्हें आउट कर पाए या ना कर पाए, लेकिन नवाज के चांसेस हाई हैं, वो इनका विकेट निकाल सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नंबर छः है एलेक्स रोस। अधिकतर मैचेस में इतना रन तो आपको इनसे मिलेगा, अधिकतर मतलब ये मान लीजिए कि 90 परसेंट मैचेस में ये स्कोर देंगे जब भी बैटिंग आएगी। तो ये खिलाड़ी तब टॉप ऑर्डर नहीं चल रहा होगा तब के लिए बढ़िया है, लेकिन इस टीम का टॉप ऑर्डर अच्छा है, तो इसलिए हम स्मॉल लीग में तो पिक नहीं करेंगे इन्हें। राइट आर्म मीडियम के सामने 16 का एवरेज है और यहाँ पे पथिराना और करुणारत्ने दो मिलते हैं गेंदबाज। फिर है दोस्तों नूर अहमद, अभी तक कोई नूर बखेरा बिखेरा नहीं है इन्होंने, तो इसलिए इनके नूर को हम हूर से दूर रखेंगे। Hayden Kerr right arm medium, sorry left arm medium, यार मैंने इसको चेंज ही नहीं किया अभी तक। लेफ्ट आर्म मीडियम है, एक एक विकेट है, इकतालीस पारी सैंतालीस विकेट खाते में है, पहले गेंदबाजी करते हुए पच्चीस और सेकंड गेंदबाजी करते हुए इक्कीस विकेट है। रविंदु फर्नांडो ऑफ ब्रेक गेंदबाजी महंगे साबित हुए थे इस ओवर में, तो इनको छोड़ दो। फिर है दोस्तों बिनूरा, ये अच्छा गेंदबाज है, अब चाहे इन्हें विकेट मिले ना मिले दोस्तों, लेकिन गेंदबाज बढ़िया है, क्योंकि दोस्तों क्वालिटी भी कोई चीज़ होती है। अगर कोहली जीरो पर आउट हो रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो बेकार प्लेयर है। वही ऐसा ही कुछ आप मान लीजिए कि अगर बंदा थोड़ा बहुत ठुकाई हो गई तो इसका मतलब नहीं कि बेकार प्लेयर है। एक मैच में जीरो लगा कोई दिक्कत नहीं है, गेंदबाज बढ़िया है। आप अगर मैच देखते हैं तो देखोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि ये गेंदबाज बढ़िया है। फिर इसके बाद दोस्तों शाहनवाज धानी है, राइट आर्म मीडियम 20 में 27 विकेट इनके खाते में है, पहले गेंदबाजी करते हुए 13 और सेकंड गेंदबाजी करते हुए 14 विकेट है। अब कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए तो दोस्तों 90% लोग यहाँ खत्म है, 90 का 95 मान लो। अब नवाज पे आएंगे कुछ परसेंट लोग, जैसे 5% लोग जो ज़्यादा समझदार है वो कोशिश करेंगे कि हम थोड़ा रिस्क उठाएं, तो वो नवाज पे आ जाएंगे। और अगर पहले बैटिंग ये टीम कर रही है तो ये समझदारी आप भी दिखा सकते हो। फिर इसके बाद दोस्तों कुशल मेंडिस, अविष्का फर्नांडो और मतीशा पतिराना, ये वो जीएल वाले हैं जिनको बिल्कुल आप रिस्क के तौर पे ट्राई करना। अब अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ से कॉम्बिनेशन की, तो सबसे पहले क्या करोगे, माई फेब इलेवन एप्लीकेशन को डाउनलोड करोगे। लिंक कहाँ है, डिस्क्रिप्शन में है, जाकर डाउनलोड कर लेना। अब देखो जरा, कुशल मेंडिस, अविष्का, निशांका, आजम, डिसिल्वा, करुणारत्ने, हेडन केर, वेंदर से, नवाज, फर्नांडो और पथिराना, ये कॉम्बिनेशन है। अगर कोई चेंज करना है तो दोस्तों आपके लिए क्या है कि वो Telegram पे अपडेट मिलेगा, ठीक है, वहां ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो को लाइक कर देना, भूल गया था मुझे क्या बोलना था इसलिए Telegram का सीधे बोल दिया मैंने, लेकिन लाइक तो मुझे याद है तो ये ज़रूर कर देना। मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में, जब तक के लिए दोस्तों बाय, जय हिंद जय भारत। दिन में 10-10 वीडियो बनवाओगे थकाओगे।